नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अगर पीएफ अकाउंट से संबंधित हमें कुछ काम करना होता है तो उस काम को हम यूनिफाइड पोर्टल यानी कि epfo के ऑफिशियल वेबसाइट और umang app इन दोनों जगह से कर सकते हैं। लेकिन कुछ पीएफ मेंबर्स को umang app पर एक परेशानी आती है। होता यह है कि जब पीएफ मेंबर्स umang app पर अपना uan number एंटर करते हैं तो उन्हें एक तरह का एरर देखने को मिलता है। उस एरर में लिखा होता है invalid uan number. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि invalid uan number का एरर क्यों आता है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, जब हम umang app पर uan number एंटर करते हैं तो हमें एक ओटीपी मिलता है और उस ओटीपी को एंटर करने के बाद में हम umang app में लॉगिन कर पाते हैं। लेकिन जब uan number एंटर करके हम गेट ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो ऊपर हमें इस तरह का एक एरर देखने को मिलता है और यहाँ लिखा होता है invalid uan number. तो umang app पर invalid uan number का जो एरर है वो तीन कारणों की वजह से आता है। पहला कारण तो ये है कि अगर आप umang app पर अपना uan number गलत एंटर करते हैं तो आपको invalid uan number का एरर आएगा। अगर बात करें इसके सॉल्यूशन की तो इसका सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है। आपको अपना uan number सही टाइप करना है, यानी कि आप अगर गलत uan number एंटर कर रहे हैं तो आप अपना uan number सही एंटर करें, आपको invalid uan number का एरर नहीं आएगा। तो बात करते हैं इस एरर के दूसरे कारण के बारे में। तो invalid uan number के एरर का दूसरा कारण ये है कि जब आप umang app पर अपना uan number एंटर करेंगे और अगर आपका uan number एक्टिवेट नहीं रहा तो आपको invalid uan number का एरर देखने को मिलेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जब हमें पहली बार uan number मिलता है तो उस uan number को इस्तेमाल करने से पहले हमें उस uan number को एक्टिवेट करना होता है। uan number एक्टिवेट होने के बाद में ही हम अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन हो पाते हैं। तो अगर आपका uan number एक्टिवेट नहीं है और आप umang app की मदद से अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन होने की कोशिश करेंगे तो आपको invalid uan number का एरर देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके सॉल्यूशन की तो इसका सॉल्यूशन बहुत ही आसान है कि सबसे पहले आपको अपना uan number एक्टिवेट करना है। जब आपका uan number एक्टिवेट हो जाएगा तो उसके बाद में आप umang app की मदद से अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन हो पाएंगे और आपको invalid uan number का एरर नहीं आएगा। uan number को आप umang app और यूनिफाइड पोर्टल दोनों ही जगह से एक्टिवेट कर सकते हैं। तो बात करते हैं इस एरर के तीसरे कारण के बारे में। तो कुछ पीएफ मेंबर्स ने मुझे ये बताया है कि उनका uan number भी एक्टिवेट है और उन्होंने umang app पर अपना uan number सही टाइप किया है, फिर भी उन्हें invalid uan number का एरर देखने को मिल रहा है। तो इसके पीछे एक ही कारण है, वो कारण uan number एक्टिवेशन और पीएफ पासबुक से जुड़ा है। होता यह है कि जब हम अपना uan number एक्टिवेट करते हैं तो uan number एक्टिवेट करने के 6 घंटे के बाद ही हम अपने पीएफ की पासबुक देख पाते हैं। और ये मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, ये लिखा हुआ है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये पीएफ पासबुक का ऑफिशियल पेज है। यहीं से हम अपने पीएफ पासबुक में लॉगिन होते हैं। यहाँ आप साइड में देख सकते हैं लिखा हुआ है passbook will be available after 6 hours of registration at unified member portal. इसका मतलब है कि uan number एक्टिवेट यानी कि यूनिफाइड पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने के छः घंटे के बाद ही पीएफ पासबुक अवेलेबल हो पाएगी। तो ऐसा ही होता है umang app पर भी। अगर आप अपने uan number को एक्टिवेट करने के तुरंत बाद ही umang app की मदद से अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन होने की कोशिश करेंगे तो आपको invalid uan number का एरर देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके सॉल्यूशन की, तो इसका सॉल्यूशन यही है कि आपको uan number activate करने के बाद में इंतज़ार करना है। uan number activate करने के बाद में आपको छः घंटे इंतज़ार करना है। उसके बाद में अगर आप umang app की मदद से अपने पीएफ अकाउंट में एंटर करेंगे तो आपको ये एरर देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों ये थे invalid uan number के एरर के आने के तीन कारण और उसके सॉल्यूशन। उम्मीद करता हूं दोस्तों invalid uan number का जो टॉपिक है उसको मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।